Hi all, welcome to my channel. आज हम बहुत ही कम समय में बन जाने वाली बहुत ही सिंपल सी रेसिपी बनाने वाले हैं। आपके घर पे अगर कभी भी कोई हाउस पार्टी हो तो आप इस रेसिपी को बहुत ही कम टाइम में बना सकते हैं। इसे बनाने में बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स भी लगते हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम एक कप सूजी लेंगे। कोशिश कीजिएगा कि आप बारीक वाली सूजी लें और इसे हम एक से दो मिनट के लिए ड्राई रोस्ट कर लेंगे। इसे हम रोस्ट बस थोड़ा फ्रेश करने के लिए कर रहे हैं। इसका कलर बिल्कुल भी चेंज नहीं होना चाहिए। फिर जब सूजी ठंडी हो जाएगी, फिर एक पैन में हम सूजी को डालेंगे और साथ ही इसमें हम डालेंगे ढाई कप दूध। मैंने दो कप दूध डाला है और आधा कप मैंने मलाई वाला दूध डाला है। साथ ही इसमें हम डालेंगे तीन टेबलस्पून चीनी। अगर आपको मीठा ज़्यादा पसंद है तो आप चीनी की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। फिर इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद इसे गैस पर हमें छः से सात मिनट के लिए पकाना है। इसे आप कंटिन्यूसली स्टर करते रहिएगा, वरना सूजी में गुठलियाँ बन सकती है। साथ ही इसमें हम डालेंगे कुछ ड्रॉप्स वेनिला एसेंस। इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और जब इसकी डिज़ायर्ड कंसिस्टेंसी हमें मिल जाएगी, फिर हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और फिर इसे हम ट्रांसफ़र करेंगे एक सर्विंग डिश में। मैंने यहाँ पे ग्लास डिश लिया है। अगर आपके पास बेकिंग टिन हो तो आप उसमें भी इस रेसिपी को असेंबल कर सकते हैं। और ध्यान रखिएगा, जब हमारा मिक्सचर गर्म हो, हमें उसी टाइम इसे ट्रांसफ़र कर देना है और एक स्पैचुला की मदद से हमें इसे अच्छे से लेवल कर देना है। जब ये अच्छे से लेवल हो जाएगा, फिर इसे हमें कुछ देर बाहर ही छोड़ देना है ताकि ये रूम टेम्परेचर पे आ जाए। इस रेसिपी को आप ज़्यादा लोगों के लिए भी बहुत ही कम समय में आराम से बना सकते हैं। जब तक कि ये मिक्सचर रेस्ट कर रही है, हम एक शुगर सिरप बना लेंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पे आधा कप चीनी लिया है, साथ ही इसमें जाएगा आधा कप पानी और साथ ही इसमें हम डालेंगे कुछ ड्रॉप वेनिला एसेंस के। अब हमें इसे चार से पाँच मिनट के लिए हाई फ्लेम पे कुक करना है। इस शुगर सिरप की हमें पोरिंग कंसिस्टेंसी चाहिए, उसीलिए इसे ज़्यादा देर बिल्कुल भी कुक मत कीजिएगा। तो लगभग पाँच मिनट में हमारी चाशनी बनकर तैयार है। इसे हम थोड़ा ठंडा होने देंगे और एक बोल में हम एक कप चिल्ड whipping cream लेंगे। फिर इस क्रीम को हमें बीट करना है। पहले इसे हम लो स्पीड पे बीट करेंगे ताकि इसमें सॉफ्ट पीक्स आ जाए और जब इसमें सॉफ्ट पीक आ जाएगी उसके बाद हम स्पीड को मैक्सिमम करेंगे और फिर इसमें स्टिफ पीक्स लाएंगे। ये प्रोसेस चार से पाँच मिनट में कंप्लीट हो जाती है। अगर वेदर थोड़ा गर्म हो तो आप नीचे एक बर्तन में थोड़ी आइस क्यूब्स डालिएगा और क्रीम वाले बोल को उस आइस बाथ में डालकर फिर विप कीजिएगा, वरना क्रीम स्टेबल नहीं हो पाएगी।
हमारा सूजी वाला मिक्सचर भी रूम टेम्परेचर पे आ चुका है। इसके ऊपर अब हम whipping cream की लेयर डालेंगे। इस डेजर्ट का नाम है layali lubnan और ये बहुत ही फेमस Arabian recipe है। ये रेसिपी बिना शुगर सिरप के भी अच्छी लगती है। अगर आप शुगर सिरप स्किप करना चाहते हैं तो आप सूजी वाले मिक्सचर में चीनी की क्वांटिटी को ज़रूर बढ़ा दें। जब हमारी क्रीम अच्छे से लेवल हो जाएगी, फिर इसे हम फ्रिज में एक दो घंटे के लिए चिल होने के लिए रख देंगे। हमारी क्रीम अच्छे से लेवल हो चुकी है। अब हम हमारे डिश के कॉर्नर्स को क्लीन कर देंगे। उसके बाद हम इसकी बेसिक सी एक गार्निशिंग करेंगे, जो कि इसके लुक को बहुत ज़्यादा इन्हांस कर देगी। इस पर हम डालेंगे चॉप किए हुए पिस्ता को और साथ ही हम डालेंगे इस पर ड्राई रोज़ पेटल्स। सिंपल होने के बावजूद देखने में ये रेसिपी बहुत ज़्यादा सुंदर लगती है। गार्निश कंप्लीट होने के बाद इसे हम एक से दो घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे ताकि ये ठंडी हो जाए। दो घंटे के बाद मैंने इसे फ्रिज से निकाला है। अब मैं आपको दिखाऊंगी इसे सर्व कैसे करना है। आप इसे जितनी सर्विंग्स की बनाना चाहते हैं, आप उस हिसाब से इसमें कट्स लगा दें। मैं इसकी आठ सर्विंग्स बनाऊंगी। ये बहुत ही इजीली कट हो जाएगी। कट करने के बाद बहुत ही सावधानी से हमें हर एक पीसेस को निकालना है ताकि दूसरे पीसेस का गार्निशिंग ख़राब ना हो। उसके बाद इसके ऊपर हम ड्रिजल करेंगे शुगर सिरप। और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में बन के रेडी हो जाने वाली हमारी रेसिपी तैयार है। हम इसे सर्व करेंगे। अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ इसे किसी भी ओकेजन पे आप बनाइए और एंजॉय कीजिए।
उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी पसंद आई हो। आपके जो भी फीडबैक्स हों, उसे आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिए और इस रेसिपी को जितना हो सके अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिए। वीडियो को लाइक कीजिए और नीचे दिए गए लाल बटन को दबाकर इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।